तो गाइज़ इस रेमेडी के लिए हमें सबसे पहले चाहिए आटा, यानी गेहूं का आटा, वीट फ्लोर हम यूज़ करेंगे। और मुझे बहुत सारे मैसेज आते हैं कि आप जो भी dark spots वगैरह की रेमेडी बताते हैं वो स्पेशली ऑयली स्किन के लिए बताइए। तो ये जो रेमेडी है स्पेशली ऑयली स्किन के लिए है, क्योंकि जो आटा है वीट फ्लोर यानी गेहूं का जो आटा है वो ऑयली स्किन के लिए बेस्ट है। हर, अगर आप ऑयली स्किन टाइप है तो आप हर रेमेडी में आटा यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद गाइस हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हनी और बिल्कुल पिंच हल्दी हमने डाली है। अब इस मिक्सचर में हम डालेंगे कच्चा दूध और ये मिक्सचर अब हम मिक्स कर लेंगे और ये बिल्कुल रेडी हो गया है। अगर आपको ड्राई लगे तो आप थोड़ा सा कच्चा दूध और डाल सकते हैं। तो हनी की बात करूँ तो ये एक एंटी एजिंग है और हमारे पोर्स को डीपली क्लीन करता है। और जैसे ही पोर्स डीपली क्लीन होंगे तो हमारे जो dark spots pigmentation वगैरह हैं वो हटने लगेंगी। और हल्दी एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ हैं हल्दी की, तो हम एंशिएंट टाइम से यूज़ करते आ रहे हैं, तो हल्दी तो बहुत ही अच्छा की इंग्रेडिएंट है। आप ऑलमोस्ट हर रेमेडी में यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद गाइस कच्चा दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो कि हमारे pigmentation वगैरह को लाइटन अप करता है और हमारी स्किन को ब्राइटन अप करता है। तो हमें इसको पूरे अपने फेस पे लगा लेना है। और फिर मैं यहाँ बताना चाहूँगी ये जो रेमेडी है कोई भी लोग यूज़ कर सकते हैं, but it is specially for oily skin people. अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आपके लिए ये रेमेडी सबसे बेस्ट रहेगी। आप इसको ट्राई कीजिए, आपको खुद से रिज़ल्ट दिखेंगे। पंद्रह बीस दिन आप इसको ट्राई करिए, हफ्ते में दो बार आप इसको लगा सकते हैं, तीन बार भी लगा सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसमें कोई भी केमिकल एडिड नहीं है। मैंने जो हनी लिया वो पतंजलि का है, आप चाहें तो कोई भी ऑर्गेनिक हनी या कोई भी हनी ले सकते हैं। सबसे मेन बात ये है कि आपको इसको फेस पे बहुत अच्छे से you know clean करके अपने फेस को और फिर इसको अप्लाई करना है। और जेंट्स और लेडीज़ दोनों ही इसको, इस रेमेडी को लगा सकते हैं। और ये बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी, आपको एक बार से ही अपने जो फेस है उस पर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट दिखेगा। एक बहुत अच्छा सा सटल सा you know glow आएगा आपके फेस पे और आपका जो फेस है वो ब्राइटन अप हो जाएगा, एक से दो स्किन ब्राइटन अप हो जाएगा और जो dark spots वगैरह हैं वो भी थोड़े बहुत लाइट होने लग जाएंगे। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है जैसे मैंने बताया। और सबसे अच्छी बात ये है गाइज़ कि इस रेमेडी के सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे घर पर बहुत ईजिली अवेलेबल हैं, इसमें कोई भी केमिकल्स वगैरह एडेड नहीं है, तो ये बिल्कुल ऑर्गेनिक रेमेडी है। और ये जो रेमेडी है इस तरीके से जब ये ड्राई हो जाएगी तो आपको अपने हैंड्स को you know पानी से गीला कर लेना है और फिर इस तरीके से रब करके आपको निकालना है। इससे क्या होगा ना कि जो आपके पोर्स हैं वो बहुत डीपली क्लीन हो जाएंगे इस तरीके से, क्योंकि ये जो आटा है गेहूं का वो एक नेचुरल स्क्रब की तरह भी काम करता है और आपके जो पोर्स हैं उनको डीपली क्लीन करके और फिर आपके एक जो फेस पे जो you know glow missing होता है वो आपको देगा। और उसके बाद पूरे फेस पे जैसे मैंने बताया इस तरीके से स्क्रब करना है और फिर हमें वॉश कर लेना है। और आप देख सकते हैं मैंने वॉश किया, आपको एक बार में ही कितना रिज़ल्ट अच्छा मिलेगा इसका। बहुत अच्छी रेमेडी है, मस्ट ट्राई रेमेडी है ये। तो thank you so much guys for watching my video. अगर वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe to my channel. Bye bye, take care.